Hello everyone, welcome to my channel. जैसे कि हमने लास्ट पार्ट में देखा था, हान और युवान जंगल से लकड़ियाँ इकट्ठे करने गए हैं, तो आगे का पार्ट शुरू करते हैं। युवान आके बहुत खुश हो जाता है और सबको एकदम प्राउडली होके बोलता रहता है कि देखो मैंने खूब सारी लकड़ियाँ लेके आ गए हैं, अब इसे तुम यूज़ कर सकते हो फायर के लिए। तो उसकी गर्लफ्रेंड बहुत शर्माती रहती है और खुश होती रहती है, और वह उसको शर्माते हुए देख के युवान सोच रहा था कि ये क्या करिए, कितना एम्बेरसिंग है, मतलब इसको क्या हो गया है। और उसकी गर्लफ्रेंड बोलती है कि लियो लिन युवान, तुम्हें पता नहीं है ना कि मुझे खाना बनाना नहीं आता, तो क्या मतलब इतनी सारी लकड़ियाँ लाने का। तो युवान बहुत सोच में पड़ जाता है, बोलता है कि क्या। और उसकी गर्लफ्रेंड बोलती है कि मैंने बताया था ना कि मुझे खाना बनाना नहीं आता और तुमने इतनी सारी मेहनत की लकड़ी लाने के लिए। तो युवान बहुत सोच में पड़ जाता है कि यार इसको क्या हो गया, ये क्या कहना चाहती है, मैं तो बस लोगों से ये सुनना चाह रहा था कि मैं कितना कैपेबल हूँ हर चीज़ करने के लिए, पर ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं है। और वो बहुत उदास हो जाता है। उसका दोस्त फैंग जाओ आता है और वो कहता है कि कहाँ गए थे तुम, हाँ इतनी देर तक। तो बोलता है कि मैं तो लकड़ी लेने गया था फायर के लिए। तो वो एकदम शौक पड़ जाता है, बोलते हैं क्या तुमने ये काम किया, तुमने तो इससे पहले ऐसा कभी कुछ काम नहीं किया, तुम्हें लगा नहीं कि ये बहुत गंदा काम है। तो युवान कहता है कि हाँ वो तो है, पर मैंने ग्लव्स पहना था, आई I mean mean, ये सच है कि मैंने इससे पहले काम नहीं किया था, पर मुझे अच्छा लगा ये काम करके। और वह अपने हाथ को देखते हुए मैं सोचता है कि हाँ इसकी वजह से तो मेरे हाथों में चोट लग गई है, मतलब सच ये है कि मैं एकदम यूज़लेस हूँ, यानी कि मैं कुछ काम भी नहीं कर सकता हूँ। तभी उसके पास हान आता है और बोलता है कि दिखाओ तुम्हारे हाथ को, दिखाओ मुझे। <laughs> तो युवान बहुत ही शर्माते बोलता है कि क्या करना चाहते हो तुम मेरा हाथ लेके। तो हान कहता है कि तुम्हारे हाथ में इंजर्ड हो गया है ना, तो इसलिए मैं तुम्हारे हाथों में दवाई लगाने आया हूँ। तो युवान बोलता है कि तुम्हें कैसे पता चला कि मेरे हाथ इंजर्ड हो गए हैं। तो हान कहता है कि वो मैंने पूरा टाइम, और वो चुप हो जाता है। तो युवान कहता है क्या पूरे टाइम, और वो फिर मन में सोचता है कि बस मैं पूरे टाइम तुम्हें ही देख रहा था कि तुम कैसे छोटे छोटे जो पेड़ के टहनियाँ रहती है उसको इकट्ठा कर रहे थे और <laughs> किस तरह से तुम्हारी आवाज़ें आ रही थी जब तुम उस नुकीले हुए पेड़ के पत्तों को उठा रहे थे तो, और तुम इतने ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहे थे कि मैं क्या बता सकता हूँ। और फिर युवान कहता है कि अरे तुम कुछ बोलते कि नहीं, क्या हुआ आगे। और फिर वो फिर से सोचने लगता है कि हाँ तुम इंजर्ड होने के बावजूद भी तुम कितने मन लगा के काम कर रहे थे, तुम उन छोटी टहनियों को उठाकर उस थैले में डाल रहे थे और तुमको बहुत अच्छा लग रहा था ये काम कर। युवान कहता है कि तुम कुछ बोलते क्यों नहीं हान, तुमको क्या हो गया है। और हान बहुत ही खुश होता रहता है और मन में सोचता है कि हाँ तुम सही में बहुत खुश हो गए थे कि तुम्हें किसी ने हेल्प के लिए पूछा।
और हान कहता है कि हाँ एक्चुअली तुमने बहुत अच्छा काम किया, इसलिए मैं तुमको एक येलो फ्लावर दे रहा हूँ। और वो बैंडेज में येलो फ्लावर का रहता है, ड्राइंग उसको दिखाते बोलता है। तो हान कोई जैसे ही करता है ना तो युवान बोलता है फ्लावर, तुमको लगता है कि मैं एलिमेंट्री स्कूल का बच्चा हूँ और तुम क्या बस यही करना चाह रहे थे मेरे साथ? और वो बहुत ही शर्माता रहता है। हान अपने हाथ को उसके सर पे ले जाके कहता है कि thank you, thank you so much कि तुमने अपना अच्छा काम किया और तुमने आज जो मेरे हेल्प की है ना उसके लिए मैं तुमको अच्छा डिनर ज़रूर दूंगा। और वो ऐसे बोलते हैं, वहाँ से चला जाता है। और सब लोग अपना डिनर कंप्लीट करते रहते हैं, बट एक अकेला युवान रहता है, वो उसके पेट में बहुत गुड़ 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 बजता रहता है, उसको भूख लगता रहता है, बट बेचारा तो कुछ कर नहीं सकता है। और वो मन में सोचता है कि झूठा कहेगा, उसने कहा नहीं था कि वो मेरे लिए डिनर लेके आएगा, पर वो अभी तक नहीं आया है। तभी उसकी गर्लफ्रेंड आके बोलती है कि तुम ये क्या कर रहे हो, तुम यहाँ बैठे क्यों हो, तुमको नहीं लगता कि तुम्हें खाने के लिए फ़ाइट करनी चाहिए, क्योंकि इतने सारे लोग हैं और खाना कम है और वो तो पूरा ख़त्म ही हो जाएगा, तुम यहाँ से जाओ और खाना लेकर आओ। तो युवान कहता है कि नहीं, ये कितना गंदा है और मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाहता। तो उसकी गर्लफ्रेंड बोलती है कि हाँ मुझे पता है, तुम तो अपना खुद का डिनर लेके आए होगे और तुम्हें क्या ज़रूरत है ऐसा खाना खाने की, और वहाँ से चले जाती है। और दूसरे साइड युवान बहुत गुस्सा करता रहता है क्योंकि उसको बहुत भूख लगती रहती है और वो मन में सोचता है कि हाँ ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता कि मैं फ़ाइट करूँ फूड के लिए, वो भी इतने सारे लोगों के साथ, पर मुझे इतनी भूख लग रही है, पता नहीं मैं कैसे रात गुजारूँगा और कब तक मैं भूखे रहूँगा। तभी उसे हान का आवाज़ आता है और बोलता है कि अच्छा तो तुम यहाँ हो, मैं तुम्हें पता नहीं कहाँ कहाँ ढूंढ रहा था। और फिर वो सर उठा के देखता है तो सच में वहाँ पर हान आया रहता है और वो उसके लिए डिनर लेके आया रहता है। बोलता है कि ये लो, तो मैंने कहा तो नहीं था कि तुम्हारे लिए मैं डिनर लेके आऊँगा और इसे मैंने छुपा कर लेके आया है, तो तुम इसे जल्दी से खा लो इससे पहले कि कोई तुम्हें इसे देख ले। और वो सच में बहुत जल्दी जल्दी खाने लगता है और वो खाते बोलता है कि ये कितना डिलीशियस है, बहुत ही टेस्टी है। और उसके बाद रात थोड़ी और ज़्यादा बीत जाती है। यहाँ पास यहाँ पास युवान, उसकी गर्लफ्रेंड शियाफू और एक और क्लासमेट रहता है। जहाँ पर युवान कहता है कि क्या कहा तुमने, मैं टेंट किसके साथ शेयर करूँ, शियाफू के साथ, तुम्हें ऐसा क्यों लगा? शियाफू बोलती है कि हाँ वैसे भी हम दोनों काफ़ी टाइम से साथ में नहीं थे, तो मुझे नहीं लगता कि मैं इसके साथ रह सकती हूँ। और उसके बाद युवान कहता है कि हाँ वैसे भी मैं शेयर करूँगा तो फैंग साओ के साथ शेयर करूँगा ना। तो ये सुन के उसकी गर्लफ्रेंड वहाँ से चले जाती है और युवान सोचता है कि हाँ इससे पहले कि कोई और चला जाए मैं उसके पास चला जाता हूँ, और वो फैंग साओ के पास चला जाता है। बट वो देखता है कि फैंग साओ किसी और बॉयज़ के साथ है, तो वो गुस्सा करके वहाँ से चला जाता है। और फिर बोलता है कि मुझे ना युहान को ही बताना चाहिए ताकि वो जो मेरा टेंट है उसको चेंज कर सके उस मेंबर के साथ। और फिर वो हान के पास आ जाता है तो हान कहते हैं क्या तुम किसके साथ शेयर करना चाहते हो, मतलब तुम्हारे साथ कोई शेयर नहीं करना चाहता है क्या? फिर वो सोचता रहता है कि फैंग्सो ऑलरेडी किसी और के साथ है और उसका एक और दोस्त है वो भी किसी और के साथ है, अब मैं किसके साथ रहूँगा, यानी कि मेरा कोई फ्रेंड नहीं है, नो ऐसा भी हो ही नहीं सकता है। फिर वो बोलता है युवान कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है किसी और पर्सन के साथ या स्ट्रेंजर के साथ अपना रूम शेयर करने के लिए, मुझे अपना खुद का टेंट चाहिए। तो हान कहता है कि मुझे नहीं लगता कि तुम्हें और कोई टेंट मिल सकता है। तो वो तुरंत ही जाने लगता है और बोलता है कि वैसे भी भूल जाओ तुम ये सब, मैं चला जाऊँगा एयरबेंस में, डोंट वरी। और फिर बोलता है क्या इसने कहा नहीं था कि इसको स्ट्रेंजर के साथ नहीं रहना, और फिर वो उसके पीछे चलने लगता है और फिर बोलता है कि इतनी रात हो, इतनी रात को तुम माउंटेन में क्या करोगे, कहाँ जा रहे हो? युवान कहता है कि मैं बस के पास जा रहा हूँ, बस से मैं घर चला जाऊँगा। तो हान कहता है कि क्या तुम्हें पता नहीं कि बस यहाँ सिर्फ दो ही बार चलती है क्योंकि उनका शेड्यूल बहुत है टाइट इसलिए। तो ये जैसे ही सुनता है युवान कहते हैं क्या कहा तुमने, मतलब यह बस नहीं चलती, कोई बात नहीं मैं ड्राइवर को बहुत सारे पैसे दूंगा और वैसे भी वो पैसे दे के बिल्कुल मना नहीं करेगा और वो चलने लग जाएगा मेरे साथ। तो हान कहता है कि क्या तुम यहाँ से पैसे से बात करोगे, तुमको नहीं लगता कि ये ग्रुप इवेंट है और तुम्हें हमें छोड़ के कहीं नहीं जाना है और सब जाएंगे तो साथ ही जाएंगे, सुना तुमने? फिर इवान कहता है कि हाँ पता है मुझे, पर मैं किसी स्ट्रेंजर के साथ नहीं रह सकता। फिर हान कहता है कि कोई बात नहीं, तो तुम मेरे साथ मेरे टेंट में रह जाना। जैसे ये सुनता है तो युवान वहीं खड़ा हो जाता है और पीछे पलट के हान को देखने लग जाता है। तो आज का पार्ट मैं यही ख़त्म कर रही हूँ। I hope you like this video.